प्रोग्राम के शुर्वात दा कश्मीर फाइल्स को लेकर सियासी लड़ाई अब बेहत बड़े अइस्तर पर पहुंच चुकी है राजनितिक पार्टी के नेताओं अभी तक दा कश्मीर फाइल्स को लेकर अलग अलग टिपड़ी की लेकिन दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विन के जिवाल को दा कश्मीर फाइल्स पर बोलना भारी पढ़िया कश्मीरी पंडितों का मज़ाग उड़ाना भारी पढ़िया और अर्विंद के जिवाल पर लगातार टिपणिया भी हो रही है और उनको घेरा जा रहा लेकिन इस बीच बड़ी खबर सामने आई है अर्विंद के जिवाल के घर पर शाही फेकी गई है और उनके घर पर टोड फोड की घटना भी सामने आई है इन्हीं तमाम मुद्व पर हमारे साथ बातकर बातचीत करने के लिए मौजुद है हमारे विशेज स्वयोगी मितुंचे और मितुंचे बहुत-बहुत स्वागा थे आपका हमारे इस खास प्रोग्राम में मितुंचे पहला सवाल रहेगा कश्मीर फाइल्स को लेकर जहां एक और राजनीती हो रही है और यह माना गया कि अर्विंद के जिर्वाल ने कश्मीरी पंडितों का जिस तरह मज़ा पुड़ाया ना तो कश्मीरी पंडितों को ये बात पसंद आई और ना ही पीजेपी की लेकिन फिर भी अर्विंद के जिर्वाल पर इस तरह का हमला करना उनके घर पर इस तरह से तोड़ फोड़ करना कहां तक जायज माना जाए प्रहुल देखिए अगर आप देखें किस तरह ऐसे देखें सबसे पहले आप देखें तक श्मीर फाइल्स रिलीज होती है उस पर हंगामा शुरू होता है उसके जोटी फिल्म जैसा शब्दुना ने इस्तमाल किया वो उन पर भारी पढ़ गया इसी के साथ साथ उन्होंने हसते हुए ऐसी कही बाते कहीं तो कश्मीरी पंडितों को ये लगा के उनके दर्द पर अरविंद के जिवाल हस रहे हैं बहुत ही असमवेदन शील वो बयान कि क्या कश्मीरी पंडितों के दर्द को दिल्ली के मुख्यमंत्रे अर्विंद के जिवाल हसी में उडाने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन विरोध करने का मतलब तो ये नहीं कि किसी के घर पर आप जाएंगे वहाँ तोड़ खोड़ कर देंगे विरोध करने का मतलब तो ये ट्विटर पर बात कर रहा खोई वैसे धर्ना देरा है लेकिन किसी की घर पर तोड़ पोड़ करना और दिल्ली के मुख्यमंत्री पर थो सब्सक्योर्टी पर भी सवाल खड़े होते हैं इसके साथा सुरक्ष में कें Сам कहर पी जो है टेप्रिस मनीश的 Touhya उनक्कों की साभ त तो कर रहते हैं इस धरने प्रदर्शन का और लगाता जो धरना प्रदर्शन जिस तरह से उगर हुआ और वहाँ पर जैसे आपने तमाम बड़ी बाते कहीं के तोड़ फोर्ड की घटना सामने है उसके बाद उन्हें हिरासत में भी लिया गया देखे लेकिर अभी यह कहा गया लगातार जो है इस फिल्म पर हम चर्चा भी कर रहे हैं और एक महत्मून सवाल मितुझ जैसे मैं यह करूँ मितुझ आकरकर फिल्म का विरोध क्यों हो रहा है क्योंकि जहां एक और यह बता रहे हैं कि कश्मीरी पंडितों के साथ जो घटना घटी थी वह सची है और यह ब इना कहीं दो समुदायों को बाटने की कोशिश के जारी और जो दो समुदायों बट रहे हैं आखिरकार इनको बाटने का मकसद क्या है क्या 2024 के चुनाओं की तयारी बीजेपी कर रही है या फिर इसके पीछे का और कुछ मकसद है रहुल देखिए अगर मैं बात करूंगे कश्मीर फाइल्स को लेकर अभी तक हंगमा जारी कियो है। तो देखिए आप एक छोटी सी-सी समंधी की कोशिश की दर्द को बताती है चाहए वो प्रोटाइगनेस ले लीजिए एन्टाइगनेस ले ले लीजिए हमेशा किसी एक साइट की स्टोडी को भी बताया जाता है तो ये फिल्म लगाता कश्मीरी पंडितों के दर्थ को बताती है, अब देखिए अगर एक दर्थ को बताया चारा है, तो इसका मतलब यह होगा कि दूसरी तरफ ने कुछ ना कुछ अत्याचार की होंगे, लेकिन ये मूवी उसको फोकस नहीं करती, ये मूवी फोकस करती है क कश्मीरी पंडितों के साथ क्या हुआ, हाला कि जिन घटनाओं का जिक्र उस मूवी में किया गया, देखिए वो सची घटना है सारी, वो सची घटना है, एक एक घटना का जिक्र आपको न्यूस पेपर आर्टिकल्स में मिल जाएगा, आपको तमां मैगजीन में मिल कश्मीरी पंडितों को मजाख नहीं उडा रहें, उनकी बातों को गलत तरीके से लिया गता है, वो तो कश्मीरी पंडितों का सम्मान करते है, दरसल बात तो कुछ evitar ही, लेकिन जान बूच कर उनका करेक्शन या पर कश्मीरी पंडितों. उसके बाद, उनके बेधान में उन्होंने ये भी खा के बैने मूवी देखी नहीं है और अगर अरवेंद केजईग वाल है जो मुवी नहीं देखी तो उन्होंने इस बात को कैसे जोर शोर शे प्रमोशन के देखिए कि आमीर खान है, अजे देवगन है, तापसी पलनु है, यहां तक कि सलमान खान का भी जिकर कर लेंगे, उन्होंने भी फिल्म को कहा है कि हाँ, लोगों को देखना चाहिए सिनेमा घरों में, तो तमाम बॉलिवूड की कई सितारें, जिन् भी फिल्म देख सकते हैं, लेकिन प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी का इस फिल्म को इतना प्रमोट करना, क्या इसको सियासिया एंगल से अगर जोड़ा जाता है, तो क्या माना जाए 2024 की तैयारी पूरी जोर चोर चोर चे हो रही है बीजेपी की तरफ से, लाहल बिल्कुल पुदलगातार वहाँ पर घर दी जाने की बात की जा रही थी, वहाँ पर बसाने की बात की जा रही थी, लेकिन उचीज अभी तक पूरी नहीं हो पाई, आट साल हो चुके हैं सत्ता में बीजेपी को, और इसके बाद अगर आप देखें, इस मूवी को इस तरह से हुए हैं इस तरह से हिंदू-Muslim को लेकर, लेकिन इस फिल्म पर इतना विबात को देखनों को मिल रहा है, क्यों इस फिल्म पर इतना जोर दिया जा रहा है, वज़ा क्या है कि परदे की पीछे रहकर जाद से जादा फिल्म को प्रमोट करने का काम किया जा रहा है, रहुल नहीं है, अगर आप इसको देखें तो आपको पता चलेगा, यह किसी अजंडा की तुर मूवी नहीं बनाएगा, जहां जहां बीजेपी की सरकार है, जिन राज्यों में बीजेपी की सरकार है, वहां पर फिल्म को तो टेक्स फरी कर दिया गया है, इसका मतलब क्या है, तक कि समाजवादी पार्टी तक ने कहा था कि लखीम पूरफाइल्स बननी चाहिए, तो देखें, डिरेक्टर की तरह से नहीं क्या है, डिरेक्टर ने कहा है, कि मैंने कश्मीरी पंडितों के दर्द को देखा है, हमारे देश में बहुत सारी ऐसी फिल्म है, जो ग्यान वर तो इसको जादत से जादा प्रमोट भी किया जा रहा है, और बीचेपी जो है अपने राज़ों में टेक्स फ्री भी कर रहे है, तो बहुत देखें, बिल्कुल आपने ठीक बात कि भेदबाव किया जा रहा है, और भेदबाव पार्टी आपने हिसाब से करती है, आप इस चीज़ को देखें, अर्विंद के ज्रिवाल जो को टेक्स फ्री ना करने की बात कर रहे है, सांड की आख और छपाग जैसी काई फिल में थी जिनको ने टेक्स फ्री किया, तो हर पार्टी अपने एक एजंडा सेट करके जाती है, और ये भी एक एजंडे का मुद्दा है, हलाकि डिरेक्टर की तरह से को एजंडा नहीं है, पॉलिटिकल पार्टी की तरफ से एजंडा है, तो पॉलिटिकल पार्टी और साब तो आपर देखा जाए, बीजेपी दा कश्मीर फाइल्स के जरिये दोहज़ार 24 जीतने की तैयारी कर रही है, और बहुत बड़े हद तक अर्विन के जिवाल और डिप्टी सियम जो दिली के हैं, मनीस्ति सोधिया, उनका कहना है कि बीजेपी ने यहां पर बहुत बड़ी साजिस रची है, और उनके द्वारा हमला हुआ है, हालाकि देखना होगा कि जो मामला बढ़ रहा है, ये कहां तक जाएगा, और क्या जो बीजेपी की तरफ से जो आगे इसको प्रोटेश्ट कर रहे थे, वो उनके खिलाफ क्या बड़ा कदम उठाया जाएगा, चलिए आज के लिए इस डिबेट प्रोग्राम में इतना ही है, आप से फिर कल दुबारा मुलाकात होगी, तक तक के लिए मुझे मेरे सही होगी, मि